जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित, और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने हम लोगों को जो है आज के दिन पूरे दिन छकाया है, चाहे वो निफ्टी हो चाहे वो बैंक निफ्टी हो। एक बहुत ही नैरो रेंज में जो है निफ्टी एंड बैंक निफ्टी ने सस्टेन करने की कोशिश करी। और मज़ेदार बात क्या है, एक बहुत क्रिटिकल आवरली रेजिस्टेंस के पास बैंक निफ्टी ने सस्टेन करने की कोशिश करी है। निफ्टी ने भी एक क्रिटिकल सत्रह हज़ार दो सौ के लेवल के आसपास जो है वो सस्टेन करने की कोशिश करी है। तो आज रात को अमेरिका में जो है वो द डी डे है, क्योंकि आज जेरोमी पॉवेल साहब का बयान आएगा। जेरोमी पॉवेल साहब रेट कट करते हैं, रेट हाइक करते हैं या फिर स्टेबिलिटी ही रखते हैं रेट्स में, ये देखना इम्पोर्टेंट होगा। और बहुत बड़ा दिन आज का जो है वो हो सकता है ग्लोबल मार्केट्स के लिए और अपने मार्केट्स के लिए भी, क्योंकि एक बड़ी डायरेक्शन किसी भी साइड आ सकती है भाई। ठीक है, आ, मुझे आशंका नहीं, मुझे आशंका है कि अगर चीज़ें सही रहीं, मतलब वन डायरेक्शनल कोई भी मूव आता है तो बड़ा मूव आएगा, चाहे वो ऊपर की साइड का है या फिर नीचे की साइड का है। क्योंकि मेरे को उम्मीद थी कि बड़े इवेंट पे जाने से पहले एफ आईज अपनी शॉर्ट पोजीशन को थोड़ा काटेंगे, बट उन्होंने आज का डेटा देख के भी नहीं लगता है कि उन्होंने शॉर्ट कवरिंग करी होगी। 91% एफ आईज शॉर्ट हैं इस मार्केट के ऊपर, सिर्फ 9% लॉन्ग है, लोएस्ट एवर लॉन्ग लेवल इनका है कोविड क्रैश के बाद के। I think Covid crash में भी uh, जो है वो 15 के आसपास का था, रशिया यूक्रेन वॉर में 18 के आसपास का था, बट इस वक्त जो है उससे भी आधे नंबर पे जो है ये लोग जा रहे हैं एक बड़े इवेंट में। क्या इन्हें कुछ ऐसा पता है जो अपने को नहीं पता? क्या इन्हें वो चीज़ें पता है जो अपने को नहीं पता? वो आज रात को जो है वो फाइनली डिसाइड हो जाएगा। और हाँ, सभी लोगों के साथ मैं लाइव जुड़ने वाला हूँ रात को, जो फेड का डिसीजन आएगा, जेरोमी पॉवेल साहब जो बयान देंगे, उसके बाद अमरीकी बाज़ार किस तरीके का मूव लेते हैं, ट्रिगर करते हैं, वो हम लोग साथ में जो है वो देखने वाले हैं। तो ठीक है, अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे आज का इवेंट। इस वक्त अगर आप देखो तो अमरीकी फ्यूचर्स कोई भी ट्रेंड लेने को तैयार नहीं है, बिल्कुल फ्लैट है, ज़ीरो पॉइंट ऊपर एक पॉइंट नीचे जो इस वक्त जो है डाउ फ्यूचर्स दिखाई दे रहे हैं, तीस पॉइंट नीचे Nasdaq futures, European futures mix to positive दिखाई दे रहे हैं। बाकी अगर आप देखो तो आज अच्छा खासा मोमेंटम जो है वो बाकी एशियन पीयर्स में था, हमने अंडर परफॉर्म किया अगर आप ओवरऑल देखते हैं तो। तो देखते हैं अब हमारे बाज़ार पे एफ आई इतना शॉर्ट है, आज उन्हें जेरोमी पॉवेल साहब का साथ मिलता है या फिर जेरोमी पॉवेल साहब इनके शॉर्ट कटवाएंगे और बहुत बुरी तरीके से कटवाएंगे, ये देखना होगा। तो देखिए, अब आज अमेरिका में क्या हो सकता है सबसे पहले वो डिस्कस कर लेते हैं, देन कल की स्ट्रैटेजी बनाएंगे, क्योंकि भाई चार्ट पे डिस्कस करने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन 89,000 से ज़्यादा मेंबर्स हैं। कोई भी मेरे पर्सनल ट्रेड्स होते हैं, स्कैल्पिंग ट्रेड्स होते हैं, वो यहाँ पे मैं शेयर करता रहता हूँ। You can always join our free Telegram group, तो आ, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। You can always join our free Telegram group, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अमेरिका में आज रात को क्या होगा। अमेरिका में आज रात को क्या होगा, इसकी सबसे बड़ी चीज़ हम लोग को जो देखने वाली है वो चीज़ है कि आज जेरोमी पॉल साहब रेट हाइक करते हैं। तीनों चीज़ों पे हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर रेट हाइक करते हैं और बोलते हैं कि भाई फाइनेंशियल सिस्टम अपना बिल्कुल ठीक है, जो है दिक्कत का कोई बात नहीं है भाई, इन्फ्लेशन अपनी मेन ट्रेजेक्टरी है, देर इज़ अ पॉसिबिलिटी हम लोग बहुत बुरी तरीके से डंप कर जाएं मार्केट के अंदर, क्योंकि दो दिन से ऑलरेडी रैली कर रहे हैं। पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो हो सकती है कि रेट कट किया जाए जेरोमी पॉल साहब से। हम हम अभी क्या बात कर रहे थे, रेट हाइक की। अब हम क्या बात कर रहे हैं, रेट कट की, मतलब 0.25 का रेट कट कर दें और साथ में कुछ नेगेटिव ना बोले तो मार्केट बहुत बुरी तरीके से दौड़ेंगे। अगर रेट को स्टेबल रख के भी कुछ नेगेटिव ना बोलें तो भी मार्केट जो है वो दौड़ेंगे। तो दौड़ने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, जस्ट because हम लोग ऊपरी लेवल से इतना गिर चुके हैं, ठीक है। ख़राब क्या होगा, वो रेट कट या स्टेबिलिटी रखें और कमेंट्री ख़राब दे दें, जो उनकी आधे घंटे बाद कमेंट्री आएगी कि भाई जो है मार्केट बहुत ख़राब है, बैंकिंग की सिचुएशन ख़राब है, कुछ इस तरीके का बयान अगर वो दे देते हैं तो दिक्कत ख़राब हो जाएगी। बट अगर आप कंपेयर करते हैं पिछले कुछ दिनों से जेनेट येलेन के जो बयान आ रहे हैं, जो उनकी ट्रेजरी सेक्रेटरी है, उन्होंने बोला है कि अगर बैंकों में कुछ भी दिक्कत आती है हम लोग दोबारा से जो है बैंकों को और लिक्विडिटी प्रदान करेंगे। तो ये चीज़ें कुछ पॉजिटिव हैं, कुछ नेगेटिव हैं, तो बहुत मुश्किल होगा। बट बहुत इंटरेस्टिंग आज रात की स्ट्रीम होने वाली है हम लोगों के लिए, जहां पे हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार का एक बड़ा इवेंट जो है एक ट्रिगर आउट प्ले आउट होता हुआ दिखाई देता है। अब एक्सपायरी पे अपने को क्या करना है, कुछ नहीं करना भाई। मैं आपको रेंज बता देता हूं, सत्रह दो सौ और सत्रह एक सौ दस, इस रेंज के आर पार कहीं भी हम लोग खुलते हैं तो ही आपको ट्रेड लेना है। इस रेंज का कहीं भी सिरा जो है वो ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होता है तो आपको ट्रेड लेना है, अदरवाइज ट्रेड नहीं लेना है, रेंज में फंसा रहेगा। सिंपल निफ्टी का, बैंक निफ्टी में भी सिंपल बता देता हूं, आ, ये वाला लेवल चालीस हज़ार पचास का लेवल बहुत क्रिटिकल है। डाउन साइड में थर्टी नाइन एट फोर्टी का लेवल, एट फिफ्टी का लेवल बहुत क्रिटिकल है। दो सौ वन के रेंज में आज बैंक निफ्टी को स्क्वीज किया गया है तो बैंक निफ्टी फटेगा एक साइड को, और एक साइड को फटेगा तो बड़ा मूव देगा। तो चालीस हज़ार पचास के ऊपर बड़ा मूव ऑन the upside में, थर्टी नाइन एट फिफ्टी के नीचे बड़ा move on the down side में, ये अपने को ध्यान में रखना है। बाकी जो अगर कोई बड़ा गैप अप या गैप डाउन होगा स्ट्रीम पे तो हम लोग डिस्कस कर ही लेंगे उस चीज़ को आज रात को। साथ ही में जो है मैं टेलीग्राम ग्रुप पे भी अपडेट कर दूंगा, you can join our Telegram group for free, यहाँ पे सारी अपडेट्स आपको मिल जाएंगी। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ज़्यादा आज मेरे पास कुछ लेवल्स नहीं है क्योंकि मार्केट में भाई रेंज ही इतनी टाइट और स्क्वीज बनी हुई थी, तो ज़्यादा कुछ करने के लिए हमारे पास है नहीं। रेंज मार्केट ने बना के ऑलरेडी दे हुई है, इस रेंज को अब किस तरीके से प्ले करना है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जय हिंद, वंदे मातरम।